नरखेड़ के जुनेना गांव के पास तेज रफ्तार के साथ 150 गाय से भरा कन्टेनर पलटी हुआ, जिससे 50 गाय की मौत हुई। खबर चलते ही सावरगांव पुलिस घटनास्थल पर पहुंची। आगे की जांच इस दिशा में पुलिस कर रही है।
आए दिन सड़क दुर्घटनाओं में काफी बढ़ोतरी हो रही है। कहीं ना कहीं तेज रफ्तार से वाहन चलाने से भी दुर्घटनाएं हो रही है। जी हां, हम आपको ऐसी एक एक्सीडेंट के बारे में बता रहे हैं। मध्य प्रदेश से एक कंटेनर में लगभग 300 जानवरों को ढूस-ढूस कर भर दिया गया था। कंटेनर चालक कंटेनर को तेज रफ्तार से आ रहा था। इसी दौरान कंटेनर चालक का वाहन से नियंत्रण छूटा और नरखेड़ के अंतर्गत आने वाले जुनेना सिंधी रोड पर कंटेनर ने पलटी खाई। कंटेनर ने दो तीन पलटी खाने से परिसर में जोरदार आवाज हुई। आवाज होते ही गांव के लोग घटनास्थल पर आ गए। देखते ही देखते ये खबर जंगल की आग की तरह फैल गई। लोगों का हुजूम उमड़ पड़ा था। 300 जानवरों को किसी कसाई खाने में ले जाने की जानकारी मिली। कंटेनर के अंदर फंसे जानवरों को बचाने के लिए घटनास्थल पर जेसीबी बुलाया गया। जेसीबी से कंटेनर का ताला और लोहे का पतरा तोड़ा गया। कंटेनर पलटी होने से तकरीबन 50 गायों की मौत हो चुकी थी। कंटेनर का ताला खुलते ही बाकी जानवर जिधर जगह मिली वहीं भाग खड़े हुए थे। दुर्घटना की जानकारी मिलते ही सावरगांव की पुलिस आगे की कार्रवाई करने घटनास्थल पर पहुंच गए। आगे की जांच ग्रामीण पुलिस कर रही है। नरखेड़ से संजय मीरे, BCN news, nagpur.